Good evening class, welcome all to Shaurya Bharat digital platform. जय हिंद टू ऑल स्टूडेंट्स। तो बेटा यहाँ पे हमारी सीडीएस की मैथमेटिक्स की लाइव क्लास स्टार्ट हो चुकी है, डे फोर है, आज हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं हम। तो हमारा होमवर्क का क्वेश्चन क्या था? होमवर्क का क्वेश्चन था हमारे पास the age distribution of 40 children are as follows. क्या दे रखा हमें? सेकंड स्टेटमेंट हमने कल ही चेक कर लिया था बेटा कि सेकंड स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल सही है, ये हमने होमवर्क के अंदर क्या कर लिया था, चेक कर लिया था। चलो अब पहला है the median of the age distribution is seven. Median of the age distribution is seven है कि नहीं है, पहले ये चेक करते हैं। उससे पहले क्वेश्चन में हल्का से बेटे करेक्शन कर लेना, यहाँ पे आप इसको सिक्स कर लेना, टू को। फ्रीक्वेंसी हमें दे रखी है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालते हैं। यहाँ पे आएगा four, seven plus four eleven, eleven plus nine twenty, twenty plus twelve is thirty two, thirty two plus six is thirty eight, thirty eight plus two is forty. तो मीडियन निकालना है। मीडियन का फॉर्मूला क्या आएगा? Lower limit plus n by two minus C F divided by F into क्या कर देंगे वन। चलो एन क्या आएगा हमारे पास, सम कितना है फोर्टी, फोर्टी डिवाइडेड बाई टू करूंगा कितना आएगा ट्वेंटी। सी एफ में ट्वेंटी कौन सा मिल रहा है मेरे को, ये मिल गया यहाँ पे। तो लोअर लिमिट क्या आ जाएगी हमारे पास यहाँ से सेवन, लोअर लिमिट आ गई बेटा सेवन, एन प्लस टू कितना है मेरे पास ट्वेंटी, सी एफ जस्ट ऊपर वाली वैल्यू हो जाएगी, सी एफ कितना आएगा हमारे पास यहाँ पे इलेवन, फ्रीक्वेंसी कितनी चल रही है नाइन, और क्लास इंटरवल का डिफरेंस जो हमें क्या दे रखा है वन, यहाँ पे एच होता है, मैंने पहले वन लिख दिया था। इसको सॉल्व करते हैं, ये आएगा seven, twenty minus eleven is nine, nine into one is nine, nine by nine, nine से नाइन कट जाएगा, कितना आएगा वन। तो सेवन प्लस वन इक्वल्स टू क्या आएगा एट ईयर। यानी जो मीडियन आएगा हमारे पास यहाँ पे एज डिस्ट्रीब्यूशन में क्या आएगा एट ईयर। इसका मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा क्या है बिल्कुल गलत है, सेकंड हमारा सही है। थर्ड क्या बोला है, the modal age of the children is eight year. Modal किसको कहते हैं, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी को कहते हैं बेटा। हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी हमें कहां मिल रही है यहाँ पे ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का पूछा गया था modal age of the children is eight year है कि नहीं है, बिल्कुल सही है। एट टू नाइन लिखा है लेकिन नाइन इंक्लूड नहीं होता है ना, ये एक्सक्लूसिव हमारे पास क्या है क्लास इंटरवल है। फाइव से सिक्स के अंदर सिक्स इंक्लूड नहीं होता, सिक्स टू सेवन के अंदर सेवन इंक्लूड नहीं हो रहा, सेवन टू एट के अंदर एट इंक्लूड नहीं हो रहा, वैसे एट टू नाइन के अंदर नाइन इंक्लूड नहीं हो रहा, तो बचा क्या हमारे पास सिर्फ एट ही बचा। इसका मतलब modal age of the children is eight year बिल्कुल सही है। तो कौन कौन से स्टेटमेंट हमारे सही है, सेकंड स्टेटमेंट सही है और थर्ड स्टेटमेंट सही है। तो आंसर कौन सा आएगा, which of the above statements are correct, answer आएगा ऑप्शन बी कि सेकंड और थर्ड दोनों सही है। सेकंड फिर से बता देते बेटा, seventy percent of the children are in the age group six to nine, कि सिक्स से नाइन के बीच में सेवेंटी परसेंट बच्चे हैं, क्या ये सही है कि नहीं है? चलो भाई six to nine, six to nine ये रहा हमारे पास, सिक्स टू नाइन के बीच में कौन कौन सा आ रहा है, फटाफट से ऐड करो एक बार इसको। नाइन प्लस सेवन आएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व आएगा ट्वेंटी एट। बोला ये ट्वेंटी एट सेवेंटी परसेंट के इक्वल है, twenty eight equal to seventy percent. Hundred percent कितना है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन दे रखा, कितने बच्चे हैं, चालीस बच्चे हैं। तो यहां से एक बार हंड्रेड परसेंट निकालो, तो अगर मैं इसको हंड्रेड परसेंट निकालता तो हम क्या करेंगे, twenty eight divided by seventy into hundred, zero zero cut हो जाएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट फोर्टी, बिल्कुल सही है बेटा, यही तो था, हंड्रेड परसेंट चालीस बच्चों के बराबर आ रहा है, चालीस बच्चे क्वेश्चन में दे ही रखे हैं, इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे सिक्स कराया क्योंकि सम करने पे फोर्टी नहीं हो रहा था।
तो यहाँ पे आंसर क्या है अपने पास भाई, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि सिक्स टू नाइन ग्रुप के अंदर सेवेंटी परसेंट बच्चे आ जाते हैं, रिमेनिंग थर्टी परसेंट अलग ग्रुप्स के अंदर आ रहे हैं। तो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे हमारा बिल्कुल सही है। <clears throat> चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The mean of the following distribution is eighteen. जो हमें फॉलोइंग डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है इसका मीन हमें क्या दे रखा है, एटीन दे रखा है। What is the value of F, F की वैल्यू निकालनी है, एफ कहाँ है हमारे पास, ये रहा। फ्रीक्वेंसी दे रखी है, मीन की बात करेंगे, मीन का फॉर्मूला क्या होता है, summation of F into X divided by summation of F. F हमें दे रखा है, एक्स निकाल लें यहाँ से, eleven plus thirteen fourteen, fourteen divided by two करेंगे कितना आएगा यहाँ पे सेवन, पंद्रह प्लस तेरह अट्ठाईस, अट्ठाईस डिवाइडेड बाई दो करो कितना आएगा बेटा यहाँ पे, रुको यहाँ कितना आ रहा है twenty four, twenty four divided by seven करने पे फोर्टीन आता है, ट्वेल्व आता है सॉरी। और यहाँ पे आएगा thirteen plus fifteen twenty eight, twenty eight divided by two करोगे कितना आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे फोर्टीन, सत्रह प्लस पंद्रह बत्तीस, बत्तीस को दो से डिवाइड करोगे कितना आएगा हमारे पास जल्दी से बताओ अट्ठारह, eighteen into two thirty two, तो sixteen into two thirty two, sorry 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 sixteen into two thirty two, सोलह आ जाओ भाई, बारह चौदह सोलह, फिर यहाँ कितना आ जाएगा अट्ठारह, यहाँ पे आ जाएगा बीस, यहाँ पे आ जाएगा बाईस, यहाँ पे आ जाएगा चौबीस। कंफर्म करना, कंफर्म कर लो, twenty twenty forty, forty plus five forty five, forty five plus three forty eight, forty eight को टू से डिवाइड करोगे कितना आएगा बेटा ट्वेंटी फोर। तो मेरे पास ये क्या आ चुका है, एक्स आ गया, ये आ गया एफ, यहाँ पे हमें एक्स इंटू एफ निकालना पड़ेगा, ये समीशन ऑफ हमें एक्स एफ चाहिए। चलो ठीक है, ट्वेल्व थ्री जो हो जाएगा thirty six, fourteen into four करो तो ये आ जाएगा sixty, sixty plus four, sixty plus twenty four eighty four, ठीक है। सिक्सटीन इंटू नाइन, नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, फोर फाइव नाइन वन जा नाइन, उसका फाइव ऐड करेंगे कितना आ जाएगा फोर्टीन। चलो eighteen into thirteen, eighteen into thirteen, eighteen into ten कितना होता है वन एटी, और एटीन इंटू थ्री करेंगे आ जाएगा अपने पास फिफ्टी फोर। तो वन एटी प्लस फिफ्टी फोर कर दो यहाँ पे, वन एटी प्लस फिफ्टी फोर, तो ये आएगा अपने पास चार, आठ प्लस पाँच होगा तेरह, टू थर्टी फोर, यहाँ पे कितना आएगा हमारे पास two thirty four. Twenty into F, twenty F ही रहेगा, twenty two into five hundred and ten, चौबीस इंटू चार, फोर फोर जो सिक्सटीन, सिक्स वन नाइन्टी सिक्स, ये आ गया हमारे पास एक्स एफ। कितना है thirty six, eighty four, forty four, two thirty four, twenty F and hundred and ten divide, और कितना आ गया नाइन्टी सिक्स। चलो ठीक है, सबमिशन ऑफ एक्स एफ करो तो इस पूरे का सम चाहिए, इसके साथ साथ मेरे को इस पूरे का सम भी चाहिए, क्योंकि नीचे क्या आएगा बेटा समीशन ऑफ फ्रीक्वेंसी आएगा। तो समीशन ऑफ एफ एक्स करो, इसको फटाफट से ऐड करके बताओ कितना आ रहा है, इसको मैं ऐड कर देता हूँ। Three plus six is nine, nine plus nine is eighteen, eighteen plus thirteen, तो एटीन प्लस टेन करेंगे twenty eight, twenty eight plus three thirty one, thirty one plus nine कर दो फोर्टी, तो यहाँ पे आएगा अपने पास फोर्टी प्लस एफ। और फटाफट से उसको भी ऐड कर दो। हरिये फरिये बेटे जल्दी से ऐड करके बताओ कितना आएगा।
अरे जल्दी से बेटा, जल्दी से। चलो भाई ऐड कर लेते हैं, अब क्या ही करेंगे। टू हंड्रेड सेकेंड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड और ये four, five hundred, five hundred, six hundred and ten, six hundred, seven hundred, एक चार बच गया ये वाला seven zero four plus twenty F, तो ट्वेंटी एफ ही रहेगा। चलो भाई सबमिशन कर दिया मैंने, कितना आ गया सात सौ चार प्लस ट्वेंटी एफ। चलो सबमिशन ऑफ एक्स कितना है बेटा हमारे पास, सात सौ चार प्लस ट्वेंटी एफ, और सबमिशन ऑफ एफ कितना आया फोर्टी प्लस एफ। इससे क्या निकलता हमारे पास, मीन। मीन तो हमें क्वेश्चन में पहले ही दे रखा है, मीन कितना दे रखा है हमें क्वेश्चन के अंदर बेटा एटीन। मीन हमारे पास कितना है एटीन। चलो मल्टीप्लाई करो, ये इधर आ जाएगा eighteen into forty plus F equals to seven zero four plus twenty F. फटाफट से मल्टीप्लाई करो, एट फोर जो थर्टी टू, टू थ्री, ये आ गया अपने पास सेवेंटी टू, सेवेंटी टू पीछे जीरो लगा दो, प्लस यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास एटीन एफ, यहाँ पे आएगा हमारे पास सात सौ चार प्लस ट्वेंटी एफ। एफ को एक तरफ कर दो, ये इधर आ जाएगा सेवन ट्वेंटी में से सेवन हंड्रेड है, फोर माइनस करूंगा बेटा, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास सिक्सटीन, और ट्वेंटी में से एटीन एफ माइनस करूंगा आएगा मेरे पास टू एफ, यहाँ से एफ इक्वल्स टू आएगा sixteen divided by two equals to eight. तो एफ ही पूछा था हमसे, एफ कितना है एट, कौन सा आंसर सही होगा आपका, option number A eight is the right answer, simple. ठीक है, तो मीन का फॉर्मूला होता है sum of F into X divided by sum of F. F frequency है, एक्स आपका जो क्लास इंटरवल की मीन वैल्यू, क्लास इंटरवल की मीन वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल ली twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty two and twenty four. ये क्वेश्चन आपके सीडीएस के प्रीवियस ईयर के अंदर पूछा गया था बेटा। तो आंसर आएगा हमारे पास यहाँ पे option number A eight. Second एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, Shaurya Bharat app लेके आया फ्लैट फोर्टी परसेंट डिस्काउंट। ये है रक्षाबंधन ऑफर। आप सबको पता होगा सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है कि अब एनडीए के अंदर गर्ल्स भी पार्टिसिपेट कर सकती हैं, तो गर्ल्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं, एनडीए के अंदर गर्ल्स भी आ सकती हैं। एनडीए के अंदर, सीडीएस के अंदर तो पहले से था, अब एनडीए में भी गर्ल्स के लिए क्या है, डोर्स आपके ओपन हो चुके हैं, गर्ल्स इसके अंदर आ चुकी है। तो इसीलिए रक्षाबंधन जो कि आपके ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को है, उस पर शौर्य भारत लेके आया रक्षाबंधन का स्पेशल ऑफर। अगर आप शौर्य भारत के ऊपर किसी भी डिफेंस कोर्स को बाय करना चाहते हो, आर्मी से लेके air force, NDA, CDS, army GD, किसी का भी course, technical clerk, air force, Y group, X group, हर किसी कोर्स के ऊपर फ्लैट फोर्टी परसेंट ऑफ अभी डिस्काउंट चल रहा है। ये डिस्काउंट वैलिड है till twenty third of August, Monday तक ये आपका डिस्काउंट वैलिड है।
तो शौर्य भारत लेके आया flat 40% discount Shaurya Bharat online defence courses के लिए। ऑनलाइन डिफेंस कोर्सेज है शौर्य के ऊपर, आपको शौर्य भारत ऐप के ऊपर 35 प्लस आप डिफेंस कोर्सेज मिलेंगे। आप जिस कोर्स को बाय करोगे उस कोर्स के ऊपर आपको फ्लैट बेटा 40% ऑफ ऑफर मिलेगा। रक्षाबंधन स्पेशल ऑफर है ये, फ्लैट 40% ऑफ आपका ये ऑफर है, ठीक है। Offer is valid till 23rd of August 2021। Next बोला 10 ऑब्जर्वेशन है हमारे पास बेटा, 6, 14, 15, 17, x plus 1, 2x minus 3, 30, 32, 34 and 43 are written in ascending order. ये पहले से असेंडिंग ऑर्डर के अंदर है, बढ़ते हुए क्रम के अंदर है। चलो ठीक है। The median of the data is 24। इस डेटा का मीडियन कितना दे रखा है 24। तो मेरे पास है कितनी 10 ऑब्जर्वेशन। अब ऑब्जर्वेशन जब हमारे पास इवन है, डिस्क्रीट की बात कर रहा हूं, जब हमारे पास ऑब्जर्वेशन क्या होती है बेटा, इवन होती है इन डिस्क्रीट केस, ठीक है ना। ऑब्जर्वेशन क्या इवन है, तो उस केस में मीडियन कैसे निकालते हैं, पहले हम निकालते हैं बेटा एन बाई टू प्लस क्या करते हैं हम n by two plus one term, ये टर्म लेते हैं, ठीक है। तो एन बाई टू टर्म, तो टेन ऑब्जर्वेशन है तो टेन बाई टू, तो कौन सी टर्म आएगी यहां पे हमारे पास, फिफ्थ टर्म आएगी। इधर आएगा एन बाई टू यानी ten by two plus one, यहां पे कौन सा आएगा हमारे पास, सिक्स टर्म आएगी, ये दो टर्म आएगी हमारे पास। तो फिफ्थ टर्म कौन सी है बेटा, one two three four five, fifth term है मेरे पास एक्स प्लस वन, ठीक है। सिक्स टर्म कौन सी होगी, जस्ट नेक्स्ट कौन सी वाली है, two x minus three minus thirteen. ये कब करते हैं, अगर नॉर्मल होता था हम एन बाई टू ले लेते हैं बेटा, लेकिन हमारे पास अगर इवन ऑब्जर्वेशन आ जाती है जिसके अंदर मिडल नहीं, मीडियन में हम क्या करते हैं, सेंटर वाली वैल्यू पांच ऑब्जर्वेशन है तो मीडियन हम कौन सा फाइंड कर लेते हैं, जो सेंटर वाली वैल्यू होती थी हमारा क्या होता था, मीडियन होता था। लेकिन यहाँ पे अगर इवन ऑब्जर्वेशन आ जाए तो n by two term plus n by two plus one term, ठीक है, ये टर्म होती है। अब इसका मीडियन हमें क्वेश्चन में पहले ही दे रखा है, ये किसके इक्वल है, मीडियन कितना दे रखा है हमें, चौबीस दे रखा है। Find the value of x, x की वैल्यू फाइंड कर लो, x plus two x three x minus का twelve is equal to twenty four, minus का ट्वेल्व उधर जाएगा क्या हो जाएगा बेटा, प्लस का ट्वेंटी फोर प्लस का ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेल्व हो जाएगा हमारे पास यहाँ पे थर्टी सिक्स। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, thirty six divided by three minus twelve thirty six, x की वैल्यू कितनी आई है मेरे पास यहाँ पे ट्वेल्व। और ऑप्शन के अंदर ये चीज मैच नहीं हो रही, कहाँ कहाँ इशू हो गया। अब देखो देखो फटाफट फटाफट फटाफट, टू एक्स प्लस एक्स हो जाएगा three x, two x minus thirteen है, टू एक्स माइनस वन है, हमें क्वेश्चन भी चेक करना पड़ेगा अब तो लग रहा है।
Twenty four thirty two x, अरे रुको रुको, क्या कर रहे, क्या कर रहे, fifth plus six term divided by two, ये टू भूल गए, इसके नीचे डिवाइडेड बाई टू रहेगा बेटा। पांचवी और छठी टर्म का डिवाइडेड बाई टू करोगे ना तभी तो पता चलेगा वैल्यू कौन सी है। पांचवी और छठी के बीच वाली वैल्यू है ना बेटा, सेंटर वैल्यू, इवन टर्म्स है, इवन टर्म्स के अंदर सेंटर वाली वैल्यू निकालनी है तो फिफ्थ और सिक्स्थ के बीच वाली वैल्यू होगी तो डिवाइड बाई टू करते हैं, डिवाइड बाई टू नहीं किया गया, बस इतना सा ध्यान रख लेना। तो x प्लस एक्स हो जाएगा three x minus twelve equals to यहाँ आ जाएगा बेटा forty eight, three x forty eight plus क्या कर देंगे हम ट्वेल्व, तो थ्री एक्स इक्वल्स टू यहाँ पे कितना आ जाएगा बेटा ये सिक्सटी, एक्स इक्वल्स टू मेरे पास यहाँ पे क्या आएगा sixty divided by three equals to twenty. बस ये याद रख लेना, यहाँ पे हमने टू मिस कर दिया था कि फिफ्थ और सिक्स टर्म का जो भी सम आएगा उसको डिवाइड बाई टू करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, मीडियन ऑफ द डेटा मिलेगा। और मीडियन हमें क्वेश्चन के अंदर पहले से कितना दे रखा था ट्वेंटी फोर, ठीक है ना, टू मिस कर दिया था क्योंकि जब अगर पांच ऑब्जर्वेशन होती है हमें पता सेंटर वाली ऑब्जर्वेशन हमारा मीडियन होगी, लेकिन इवन टर्म है तो फिफ्थ और सिक्स के बीच में कहीं होगी, इसीलिए हम क्या करते हैं फिफ्थ और six term divided by two करते हैं। ठीक है बेटा, चलो फिर next question, the class which has maximum frequency is known as modal class. यार ये क्या क्वेश्चन आया है, ये सीडीएस के अंदर पूछा गया है वैसे 2000 या 17 या 16 के अंदर ये क्वेश्चन आपका आया था कि मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी को किसका बोल, क्या बोलते हैं, मॉडल क्लास। मोड निकालते हैं हम क्या देखते हैं, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी देखते हैं, तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी किसके अंदर, मीडियन में नहीं देखते, मीन में नहीं देखते, सिर्फ मॉडल क्लास के अंदर हम क्या देखते हैं, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी देखते हैं। आगे, the weighted average mean of 10 natural numbers whose weights are equals to the corresponding numbers is equals to, weighted arithmetic mean of 10 natural numbers. Natural number कहां से स्टार्ट होते हैं बेटा, वन से स्टार्ट होते हैं, whose weights are equal to the corresponding number, कि बोला दस नेचुरल नंबर है उनका वेट किसके इक्वल है, वन के इक्वल, यानी वन का वेट किसके इक्वल है, वन के इक्वल, टू का टू, थ्री का थ्री, और ऐसे कितने हमारे पास दस है, यानी टेन इंटू टेन। ठीक है, तो यहां से आपको क्या मिलेगा, वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर से लेकर कहां तक जाएंगे हम, टेन का स्क्वायर। तो आपसे पूछा क्या है, द वेटेड अर्थमेटिक मीन पूछा, मीन मतलब एक तरह से एवरेज पूछा है। जैसे ही मैं ये चीज लिख रहा हूं तो बेटा नंबर सिस्टम के अंदर हमने एक चीज पढ़ा था, याद है नंबर सिस्टम के अंदर हमने स्टार्टिंग में एक बार पढ़ा था कि sum of square of natural numbers, sum of square of n natural number. तो sum of square of n natural number का फॉर्मूला क्या था, sum of square of n natural number. वो फॉर्मूला क्या था हमारे पास, फॉर्मूला था हमारे पास बेटा n n plus one Two S plus one, two N plus one divided by six. मेरे को मीन निकालना मतलब पहले मेरे को इन सबका क्या निकालना पड़ेगा, सम निकालना पड़ेगा। और डिवाइड किससे कर दूंगा, sum of observation divided by number of observation. और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है मेरे पास, टेन। एवरेज कैसे निकालते हैं, जो भी आपको ऑब्जर्वेशन दे रखी है उन सबका सम करना पड़ेगा। सम को किससे डिवाइड कर देंगे, टोटल आपके पास ऑब्जर्वेशन कितनी है उससे डिवाइड कर देंगे। चलिए भाई, ऑब्जर्वेशन मेरे पास ten into ten plus one is eleven into two into N, तो टू इंटू टेन ट्वेंटी, यहां पे आ जाएगा ट्वेंटी वन डिवाइडेड बाई सिक्स। ये क्या आ गया मेरे पास, यहाँ पे सम आ गया। वैल्यूज आपके पॉइंट्स में जा रही है, बिल्कुल सही है। इसको ऐसे रहने दो। ये आ गई मेरे पास सम ऑफ ऑब्जर्वेशन। चलो ठीक है, ये क्या है मेरे पास सम ऑफ ऑब्जर्वेशन। डिवाइड किससे कर दूंगा, अगर मेरे को इसके अंदर मीन निकालना है तो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से क्या कर दूंगा, डिवाइड। और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी है मेरे पास बेटा, दस क्वेश्चन में दे रखा है, टेन ऑब्जर्वेशन है, वन टू टेन। चलो भाई सॉल्व कर लो फिर इसको। ये आएगा आपके पास बेटा ten into eleven into twenty one divided by six, नीचे आ जाएगा तो सिक्स इंटू टेन, टेन से टेन तो गया काम से। अब बचा आपके पास eleven into twenty one divided by six. तो फटाफट से करो ट्वेंटी वन इंटू इलेवन, ये आएगा अपने पास वन टू वन टू, यानी two thirty one divided by six. Six से डिवाइड करो, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होता है, सिक्स थ्री जा कितना हो जाएगा हमारे पास एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन बचा फाइव, फिफ्टी वन, फिफ्टी वन कितनी बार है, सिक्स एट जा फोर्टी एट, पॉइंट लग जाएगा, तीन बचेगा जीरो, सिक्स फाइव जा थर्टी, thirty eight point five. Answer कौन सा आएगा आपके पास, ऑप्शन नंबर डी थर्टी एट पॉइंट फाइव आ गया। अब इसके अंदर हमने नंबर सिस्टम भी पढ़ लिया बेटा, इसके अंदर हमने नंबर सिस्टम भी पढ़ लिया बिल्कुल। तो नंबर सिस्टम के अंदर हमने पढ़ा था sum of square of n natural number का फॉर्मूला क्या था, n n plus one divided by two n plus one by six. N natural numbers का पढ़ा था, cube of sum of sum of cube of n natural numbers का फॉर्मूला पढ़ा था। वो चीज हमारे अब जाके स्टैट्स में काम आई, नंबर सिस्टम में तो आई रही थी, अब कहां पे आई है, स्टैट्स में काम आई है। और ये चीज हमने एक जगह और पढ़ी है, आप रिकॉल करोगे तो बेटा एवरेज के अंदर भी पढ़ा था, average of square of n natural numbers, average of cube of n natural numbers, average of n natural numbers. तो फॉर्मूला ऑलमोस्ट सेम थे, एवरेज वाले के अंदर कुछ चेंज था, सम के अंदर कुछ चेंज है, ठीक है। चलिए next question, if the mean age of a combined group of boys and girls is 18 and the mean age of boys is 20 and that of girls is 16, then what is the percentage of boys in the group? Percentage of boys in the group. देखा देखा लग रहा है, एवरेज पढ़ा था बेटा, एवरेज के बाद हमने एक बार एलिगेशन मिक्सचर भी पढ़ा था, ठीक है। आपके पास क्या दे रखा है कि बॉयज है हमारे पास बेटा और गर्ल्स है, और हमारे पास बॉयज और गर्ल्स का कंबाइंड डेटा भी है कि बॉयज और गर्ल्स की कंबाइंड एज 18 है। सिर्फ बॉयज की बात की जाएगी तो उनकी एज है बेटा 20 इयर्स, ये इयर्स के अंदर डेटा, और गर्ल्स की बात की जाएगी कितनी 16 है, और दोनों का कंबाइंड कितना है 18 है। क्या लग रहा है यहाँ पे? एलिगेशन लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है। सेंटर वाली वैल्यू 18 एक वैल्यू से तो बड़ी है और दूसरी से क्या है, छोटी है, तो रेशियो आ जाएगा। रेशियो किसका आएगा? नंबर ऑफ बॉयज और गर्ल्स का रेशियो आएगा, number of boys and girls का रेशियो। यहां पे देखो 18 माइनस 16, बड़ी में छोटी वैल्यू माइनस की 2, 20 माइनस 18 2, रेशियो क्या है मेरे पास 1 रेशियो 1, यानी बॉयज और गर्ल 1 रेशियो 1 के अंदर है, मतलब दोनों 50-50 परसेंटेज है। आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी 50%। तो एलिगेशन वाली चीज आ गई। अब एलिगेशन के अंदर हमने बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन किए थे कि एक क्लास का एवरेज मार्क्स इतना है, दूसरी क्लास का एवरेज मार्क्स इतना है, दोनों क्लास का कंबाइंड एवरेज मार्क्स इतना है, तो बताओ क्लास में नंबर ऑफ बॉयज कितना है या गर्ल्स कितने, उनका रेशियो कितना है बॉयज और गर्ल्स का, दोनों क्लास का रेशियो कितना है। तो एलिगेशन लग गया ना बेटा। याद करो एक क्वेश्चन किए थे, ऐसे 50 क्वेश्चन किए थे हमने कि एक क्लास के इतने मार्क्स आए, दूसरी क्लास के इतने मार्क्स आए, कंबाइन हमारे पास इतने मार्क्स आए, तो दोनों क्लास का रेशियो बताओ स्टूडेंट्स का। तो रेशियो तो आ रहा था यहाँ पे बॉयज और गर्ल्स का रेशियो आ रहा है टू रेशियो टू, यानी one ratio one, fifty fifty percentage. Sorry, ठीक है, चलो फिर next, consider the following statement. भाई कर लिया कंसिडर हमने। The class of type 15 to 19, 20 to 24, 25 to 29 extra exclusive classes. आपको क्लास इंटरवल क्या दे रखा, 15 से 19, उसके बाद कितना है 20 से 24, और उसके बाद है 25 से 29। बोला ये एक्सक्लूसिव क्लास है। एक्सक्लूसिव क्लास क्या होता है बेटा? एक्सक्लूसिव क्लास वो होती है जिसके अंदर जो अपर लिमिट होती है ना उसको इंक्लूड नहीं किया जाता। तो यहाँ पे देखो 20 से 19 है और यहाँ पे सॉरी 15 से 19 है, यहाँ पे 20 से 24 है। तो 19 के बाद सीधा यहाँ पे क्या आ रहा है, 20 आ रहा, मतलब 19 इसके अंदर क्या है, इंक्लूडेड है। 20 से 24 आ रहा है और सीधा यहाँ पे 25 आ गया, मतलब 24 भी इसके अंदर क्या इंक्लूडेड है। तो ये तो मेरा इंक्लूसिव ग्रुप हो गया। इन्होंने बोला है क्या ये एक्सक्लूसिव ग्रुप है? नहीं, ये तो सामने दिख रहा है, हम इंक्लूड कर रहे हैं इसको, तो इंक्लूड हो रहा है भाई। 15 से 19 के 19 लेना पड़ेगा, वरना यहाँ तो 20 से स्टार्ट हो रहा है ना, ये तो 20 से स्टार्ट हो चुका है, तो ऐसा थोड़ी होगा हम 19 लेंगे नहीं, सीधा 20 पे आ जाएंगे। इसका मतलब ये इंक्लूसिव क्लास है, इन्होंने एक्सक्लूसिव बोला भाई पहला गलत है। द क्लास 15 टू 20, आ जाओ भाई 15 से 20, फिर क्या है 20 से 25, ये कंटिन्यूस है, और अगला क्या है 25 टू 30, 25 टू 30। बोला ये इंक्लूसिव क्लास है क्या? नहीं, ये इंक्लूसिव नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर अपर लिमिट क्या होगी, एक्सक्लूसिव होती है। 15 से 20 के अंदर 20 नहीं आता, 20 से 25 के अंदर 25 नहीं आता, 25 से 30 के अंदर 30 नहीं आता। दोनों जगह थोड़ी ले लोगे, 20 यहां पे भी ले लोगे, 20 यहां पे भी ले लोगे। तो इसके अंदर क्या करते हैं, अपर लिमिट को हम नहीं लेते हैं, अपर लिमिट इसके अंदर इंक्लूड नहीं होती। तो ये कौन सा होगा आपका एक्सक्लूसिव है, एक्सक्लूसिव है, upper limit is not included.
इंक्लूड नहीं कर रहे तो मतलब क्या एक्सक्लूसिव है। इन्होंने पहला वाला एक्सक्लूसिव कर दिया, जबकि पहला वाला इंक्लूसिव था, दूसरा वाला क्या एक्सक्लूसिव है। इन्होंने बोला क्या है इंक्लूसिव है, नहीं बेटा इंक्लूड कहां कर रहे हैं, तो एक्सक्लूड हो रहा है, 20 इसमें नहीं आएगा, 25 में नहीं आएगा, यानी दोनों स्टेटमेंट भाई साहब गलत है, नाइदर वन not to, hello D, दोनों स्टेटमेंट गलत है, बच्चों वाला क्वेश्चन। चलो next, The mean of 20 observation is 17. On checking it was found that two observation were wrongly copied as 3 and 6. बेटा 20 ऑब्जर्वेशन है, कितनी ऑब्जर्वेशन हमारे पास 20 ऑब्जर्वेशन है। इनका मीन मतलब बोले तो एवरेज कितना दे रखा हमको, मीन कितना दे रखा 17। ये क्या मीन, मीन हमारा क्या होता है एक तरीके से एवरेज होता है। चेक करने पता चला कि दो ऑब्जर्वेशन ऐसी थी 3 और 6, इनको गलत ले लिया गया। If wrong observation are replace by correct values of 8 and 9, हमें लेना 8 और 9 था, मतलब राइट ऑब्जर्वेशन क्या थी मेरे पास यहाँ पे, राइट ऑब्जर्वेशन थी 8 और 9, हमने रॉन्ग क्या ले लिया उसको 3 और 6। तो पूछो, अगर हम पूछा गया क्या है, अगर हम सही को लें तो मेरे मीन पे क्या फर्क आएगा। तो देखो रॉन्ग का अगर मैं सम करता हूँ कितना आ रहा है, 9 आ रहा है, और राइट का सम करता हूँ तो 9 18 8 एंड 9 है ना, हाँ 8 एंड 16, 8 एंड 16 17 आ रहा है, कितना आ रहा है 17 आ रहा है। पहले मैंने क्या ले ली थी, कम वैल्यू ले ली थी, अब मैंने क्या वैल्यू ले ली बेटा, ज्यादा, आ गया एवरेज पे। किए ऐसे क्वेश्चन एवरेज में दुनिया भर के ऐसे क्वेश्चन किए बेटा। हम कम से कहां जाएंगे, ज्यादा पे। क्यों? इन्होंने यहां पे कम वैल्यू ले ली भाई, रॉन्ग वैल्यू क्या है 9 है, राइट वैल्यू दोनों का सम कितना है 17 है। तो हम कम से कहां जा रहे हैं, ज्यादा पे जा रहे हैं, हम कम से ज्यादा पे जा रहे हैं, इसका मतलब मेरा जो मीन है वो मीन इंक्रीज करेगा, मीन will increase. कितना इंक्रीज करेगा अभी फाइंड करते हैं बेटा, मीन मेरा बढ़ेगा क्योंकि जब मैंने दोनों का सम किया पता चला हमने दोनों का सम गलती से 9 ले लिया था। मीन क्या होता है सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, तो इन दोनों का सम 9 हो गया, लेकिन होना कितना चाहिए था 17। तो कितना इंक्रीज हो रहा है आप बोलोगे यहां से ये प्लस एट इंक्रीज हो रहा है, प्लस एट क्या हो रहा है टोटल इसके अंदर यहां पे इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, प्लस एट। ये जो प्लस एट जो इंक्रीज हो रहा है ना वो सभी की सभी 20 ऑब्जर्वेशन के अंदर होगा। तो जो 8 ऐड हो रहा है ना वो सभी की सभी 20 ऑब्जर्वेशन के अंदर जाएगा। तो 20 ऑब्जर्वेशन के अंदर जाएगा मतलब सभी वैल्यूज के अंदर कुछ ना कुछ ऐड होगा, और सभी वैल्यूज के अंदर कुछ ऐड होता है तो एवरेज में भी वो ऐड होगा। एक क्वेश्चन है, हमने बताया एक क्वेश्चन भी किया था, एवरेज में भी किया था कि अगर सभी वैल्यूज में 1 माइनस करेंगे एवरेज में भी 1 माइनस होगा, सभी वैल्यूज में कुछ इंटू करेंगे तो एवरेज में वो नंबर इंटू होगा। तो यहाँ पे मैं करेक्शन कर रहा हूँ, जो 8 का करेक्शन हो रहा है सभी की सभी 20 ऑब्जर्वेशन के अंदर होगा। इसको सॉल्व करो कितना आ रहा है 4/5, भाई 4 2 जा <clears throat> Two by five sorry, four two जा फोर फाइव जा, पॉइंट्स पे जा रहा है, जाने दो, कितना आ रहा है 0.4, यानी सभी नंबर के अंदर 0.4, 0.4, 0.4, 0. क्या ऐड हो रहा है, क्योंकि जो मैंने 8 का डिस्ट्रीब्यूशन किया है, 8 का डिस्ट्रीब्यूशन सभी 20 ऑब्जर्वेशन के अंदर कर दिया है, यानी सभी ऑब्जर्वेशन कितनी इंक्रीज होगी 0.4, 0.4, 0.4। अगर सभी ऑब्जर्वेशन के अंदर 0.4 हो रहा है तो मेरे मीन के अंदर भी क्या होगा, जो मेरा मीन है उसके अंदर भी क्या हो जाएगा, 0.4 ऐड हो जाएगा। तो मेरा मीन कितना दे रखा है 17, 17 के अंदर भी हम 0.4 ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा ये हमारे पास 17.4 आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। सिंपल आया, स्टैट्स के अंदर है क्वेश्चन, है किसका ये एवरेज का है। मीन से डरना नहीं है, मीन एवरेज ही तो होता है, मीन होता क्या हमारा एवरेज ही तो होता है मीन हमारा। कम से ज्यादा पे जा रहे ऐड करेंगे, ज्यादा से कम पे जाते 0.4 माइनस कर देते। अगर ये राइट वैल्यू होती है रॉन्ग वैल्यू होती तो हम बोलते सर हमें माइनस एट करना है, माइनस एट मतलब सभी वैल्यूज के अंदर zero point four minus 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 करेंगे तो आंसर आ जाता हमारा 16.6। अगर माइनस करते तो 0.4 माइनस करेंगे 17 में कितना आ जाएगा 16.6। आगे बढ़ो, क्या कहा गया भैया, The median of set of nine distinct observation is 20.5. If each of the largest four observation of the set is increased by 2, then the median of the set is. हमारे पास 10 ऑब्जर्वेशन है बेटा, सॉरी 9 ऑब्जर्वेशन है। ऑब्जर्वेशन ले लो x1, x2, x3, x4, x5, x6, x7, x8, x9। No observation. क्या बोला गया है, इनका मीडियन दे रखा है। मीडियन बोले तो जो सेंटर वाली वैल्यू है, कितना दे रखा हमको ये 20.5 मीडियन है ये तो। ऑड ऑब्जर्वेशन है तो क्या करते हैं हम, n plus one by two even होता है तो n by two plus n plus one by two term divided by two, काफी लंबा चौड़ा भी किया था। तो नौ टर्म्स है, nine plus one by two कितना आएगा, फिफ्थ टर्म, फिफ्थ टर्म ये है, फिफ्थ टर्म का मीन कितना दे रखा है, मीडियन कितना दे रखा है, सॉरी 20.5। बोला है if the each of the largest four observation, कि इन सभी लास्ट लास्ट वाले जो ऑब्जर्वेशन है इसके अंदर हम टू टू ऐड कर दे, कर दो ना, कौन मना किया है। तो बताओ इससे हमारे मीडियन पे कुछ इंपैक्ट पड़ेगा? नहीं बेटा, मीडियन तो हमारा पांचवा ही रहेगा। कितनी वैल्यूज है, 9 है, मैं कह रहा दो क्या 20 ऐड करो इसके अंदर, 20 छोड़ो 200 ऐड करो। हमें सम थोड़ी चाहिए, एवरेज थोड़ी निकाल रहे हैं, कुछ फर्क पड़ेगा। मीडियन की बात हो रही है ना, 9 टर्म्स है यानी n plus one by two, यानी nine plus one by two. कौन सी टर्म की बात हो रही है, फिफ्थ टर्म। फिफ्थ टर्म तो आपकी एक ही रहेगी, इसका मीडियन भी वो का वही रहेगा, मीडियन थोड़ी चेंज हो जाएगा। तो आप इसके अंदर 2 ऐड करो, 4 ऐड करो, 20 ऐड करो, 200 ऐड करो, तो हमारे इसके ऊपर कुछ इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। रिमेन्स द सेम, तो median of the set remains the same as that of the original set, कुछ भी इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, हमारा मीडियन वैसा का वैसा ही रहेगा, नो चेंज एट ऑल।
अगर सभी के अंदर कुछ ऐड होता तो मैं मानता भाई, सभी के अंदर कुछ ऐड होता तो जो मेरे पांचवी टर्म है ना, पांचवी टर्म के अंदर भी कुछ ऐड करना पड़ता, तो यहाँ पे 22.5 आता, तो मैं मानता कि भाई इंक्रीज बाय 2 हो जाता मेरा मीडियन। लेकिन पांचवी टर्म का बोला ही नहीं, बोला लार्जेस्ट फोर। लार्जेस्ट फोर कौन सी? 1 2 3 4, यही तो रहेगी, क्योंकि मीडियन के अंदर पहले से हम अरेंज करते हैं, ये छोटी है बड़ी बड़ी सबसे बड़ी यही होगी लास्ट की चार, कुछ भी ऐड कर लो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या बोला गया भाई? The mean marks obtained by 300 student in the subject are 60। 300 बच्चों के जो एवरेज मार्क्स आए हैं, मीन मार्क्स मतलब एवरेज मार्क्स कितने आए? 60 आए हैं। तो अगर मैं 300 बच्चे हैं, कितने? 300 बच्चे, ओके चलो ठीक है। <clears throat> तो सम ये निकालो, वैल्यू या टोटल वैल्यू निकालो। Sum of marks divided by number of marks students कितने हैं बेटा? 300। Sum of observation divided by total number of observation. Sum of observation मेरे पास कितनी है यहाँ पे? सम ऑफ मार्क्स मेरे को पता नहीं है कितने बच्चे, मेरे को इतना पता टोटल 300, इनका मीन कितना दे रखा है? 60 दे रखा है। तो टोटल मार्क्स या सम ऑफ मार्क्स कितना आ जाएगा यहाँ से? सम ऑफ मार्क्स कितना आ जाएगा बेटा? आप बोलो सर 60 को अगर मैं 300 से इंटू कर दूँ ना तो मेरे को टोटल मार्क्स मिल जाएंगे। तो 6 3 हो जाएगा 18, पीछे लगा दो 1 2 3 0, 18,000 के आगे टोटल वैल्यू आ गई। क्योंकि मीन क्या होता है? Sum of observation divide number of observation. Sum of observation नहीं पता, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन इतना पता है कि 300 बच्चों की ऑब्जर्वेशन है। The mean of top 100 student was found to be 80। जो टॉप 100 थे ना, टॉप 100 का मीन कितना दे रखा है आपको? 80 दे रखा है। तो टॉप 100 का टोटल मार्क्स कितना आएगा? टॉप 100 टोटल मार्क्स कितना आ जाएगा बेटा? 100 बच्चों का है, एवरेज कितना है? 80, तो उनके मार्क्स कितने आ गए टोटल? 8000 मार्क्स आ गए, ठीक है। Top 100 total marks and mean of last 50 student, last 100 student found to be 50। और लास्ट 100 स्टूडेंट जो बचे हुए, लास्ट पीछे से 100 बच्चे हैं, जो last 100 student total mark, total marks कितने आएंगे? 100 बच्चों का है, मीन कितना है, एवरेज कितना है? 50। कितना आ गया बेटा यहाँ पे मेरे पास? 5000। तो पूछा क्या है? The mean marks of the remaining 100। Remaining 100 कौन से? जो बीच में बच गए। टोटल 300 थे ना, टोटल कितने थे? 300 थे। तो 100 यहाँ पे ले गए, 100 यहाँ पे ले गए, बीच में यहाँ 100 और बच गए। इनके कितने मीन मार्क्स है, इनका एवरेज क्या होगा? तो टोटल कितना है? 18,000। टॉप 100 का कितना है? 8,000। बॉटम 100 का कितना? 5,000। तो बचा हुआ जो मिडिल के अंदर उन्हीं का ही होगा। तो 18,000 में से ये कितना माइनस कर देंगे? 8 प्लस 5 13,000। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे बेटा, जो टोटल है ना मेरा, टोटल में से टॉप 100 प्लस लास्ट हंड्रेड का क्या मार्क्स क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो टोटल है मेरे पास यहाँ पे एटीन थाउजेंड माइनस टॉप हंड्रेड है आठ हज़ार, आठ प्लस पाँच तेरह हज़ार, डाइड कर दो तेरह हज़ार। तो जो बचे हुए बीच में बच्चे थे ना उनके टोटल मार्क्स कितने आ गए, पाँच हज़ार। टोटल मार्क्स मेरे पास पता है, अब मेरे को निकालना उनका एवरेज। तो एवरेज कैसे निकालूंगा, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन कितनी आ गई, जो बीच के बच्चे हैं उनके टोटल मार्क्स कितने आ गए पाँच हज़ार, और बच्चे है कितने सौ, डिवाइड कर दो आंसर कितना आएगा पचास, खत्म बात। सम ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने हैं बेटा, सम ऑफ मार्क्स कितने आए मेरे पास, जो रिमेनिंग हंड्रेड की बात कर रहा हूं मैं, किसकी, रिमेनिंग हंड्रेड की बात कर रहा हूं, उनके टोटल मार्क्स कितने आए बेटा पाँच हज़ार, और ये पाँच हज़ार मार्क्स कितने बच्चों के हैं, सौ बच्चों के हैं, तो उनका एवरेज कितना आएगा फिफ्टी मार्क्स। तो रिमेनिंग बच्चों के एवरेज मार्क्स कितने आ जाएंगे fifty marks. Option number D is your correct answer. Simple. आपको टोटल तीन सौ बच्चों का एवरेज दे रखा था, तीन सौ इंटू जितने भी एवरेज दे रखा मल्टीप्लाई किया तो पूरे तीन सौ बच्चों के टोटल मार्क्स आ गए, टॉप हंड्रेड के टोटल मार्क्स आ गए, बॉटम हंड्रेड के टोटल मार्क्स आ गए, तो रिमेनिंग हंड्रेड के टोटल मार्क्स कितने थे पाँच हज़ार। एवरेज निकालना था सौ बच्चों के थे, सौ से डिवाइड कर दिया, आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी फिफ्टी। ठीक है, चलिए question is the mean of five number is fifteen. Average मान लो पांच नंबर का एवरेज है पंद्रह, तो टोटल कितना हो जाएगा, अभी सीखा है हमने, जितने भी नंबर है उनको एवरेज से मल्टीप्लाई कर दो तो पांच बच्चों का जो टोटल मीन कितना आएगा, टोटल मार्क्स कितने आ जाएंगे, टोटल नंबर आएंगे सेवेंटी फाइव। भाई the mean of five number, पांच नंबर है मेरे पास, उनका एवरेज मीन कितना दे रखा पंद्रह, टोटल कितना आएगा पंद्रह इंटू पांच सेवेंटी फाइव। बोला if one more number is included, यानी बच्चे कितने हो गए पांच के कितने हो गए मेरे पास छह हो गए। The mean of six number become सत्रह, तो जो छह नंबर का मीन कितना हो गया सत्रह, तो टोटल निकालो फिर से, तो टोटल इस बार कितने बच्चों का निकलेगा भाई छह का निकलेगा, और मीन कितना हो चुका है मेरे पास यहाँ पे सेवनटीन, कितना आएगा सिक्सटी और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, कितना आएगा भाई एक सौ दो। तो पांच बच्चों का टोटल था सेवेंटी फाइव, छह बच्चों का टोटल हो गया एक सौ दो। तो जो नया बच्चा आया वो कितने नंबर लेके आया, बच्चा तो क्या है मीन नंबर दे रखा, तो एक सौ दो में से क्या कर देंगे सेवेंटी फाइव माइनस कर देंगे, मतलब जो सिक्स नंबर हमने इंक्लूड किया था वो कितना हो जाएगा, बारह में से पांच गया सात, सत्ताईस, यानी जो सिक्स नंबर हमने इंक्लूड किया वो कितना था ट्वेंटी सेवन था, जिसकी वजह से हमारा जो मीन था वो फिफ्टीन से कहाँ जंप कर गया, सेवनटीन पे जंप कर गया, मीन हमारा दो इंक्रीज कर गया। अगर मीन के अंदर दो इंक्रीज हो रहा मतलब सभी नंबर के अंदर क्या होगा, दो इंक्रीज होगा, अब वो भी तो समझ सकते हो। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा हमारे पास, ऑप्शन नंबर डी ट्वेंटी सेवन। सो बेटा ये थी हमारी क्लास, वापस हम मंडे को मिलेंगे, टिल then thank you.